Practical number two, use of operators. So question A is write a Java program to add two binary numbers. यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है, binary numbers को ऐड करना है और स्क्रीन पे डिस्प्ले करना है। सो लेट्स स्टार्ट. यहाँ पे मैं विजुअल कोड ओपन कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने फाइल में जाके न्यू फाइल ले ली है। यहाँ पे मैं सेलेक्ट अ लैंग्वेज पे जाऊँगी एंड then Java पे क्लिक करूँगी। तो यहाँ पे हम लोगों ने सबसे पहले क्या किया है, java dot util dot scanner को इंपोर्ट कर दिया है। एंड then हम लोगों ने यहाँ पे दो वेरिएबल डिक्लेयर किया, B one and B two, जिसका डेटा टाइप क्या दिया है, लॉन्ग। एंड then यहाँ पे हम लोगों ने आई और रैम, ये एक दो वेरिएबल जो है, ये दो वेरिएबल को हम लोगों ने इनिशियलाइज किया है ज़ीरो से। सम वेरिएबल को हम लोगों ने, सम जो है वो क्या है, एरे है, जिसका साइज जो है हम लोगों ने यहाँ पे ट्वेंटी स्पेसिफाई किया है। अब यहाँ पे हम लोग दो नंबर ले लेंगे, दो binary नंबर ले लेंगे यहाँ पे यूजर से हम लोग, उसके लिए ये कोड लिखा है। अब यहाँ पे हम लोग क्या चेक करेंगे कि B one not equal to zero और B two not equal to zero और ऑपरेटर यूज़ किया है। दोनों में से एक भी कंडीशन ट्रू रही, मतलब दोनों में से एक भी नॉट इक्वल टू ज़ीरो रहा तो ये लूप में जाएगा। ओके, मतलब दोनों जो दो नंबर लिया है यूजर से, दोनों नंबर में से एक भी नॉट इक्वल टू ज़ीरो रहा तो क्या होगा, लूप में यहाँ पे, तो ये लूप क्या होगा हम लोगों का, एग्जीक्यूट होगा। अब यहाँ पे लूप में हम लोगों ने क्या लिखा है, sum I plus plus int B one remainder ten plus B two remainder ten. B one remainder ten मतलब क्या कि टेन से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर जो भी आएगा वो बी टू को टेन से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर जो भी आएगा वो उसको प्लस करना है, प्लस रैम। रैम क्या है हम लोगों का, हम लोगों ने ऊपर क्या इनिशियलाइज किया ज़ीरो और मॉड्यूलस टू, तो हम लोग टू से डिवाइड करेंगे और जो रिमाइंडर आएगा वो किस में सेव हो जाएगा, सम आई प्लस प्लस में। फिर रैम जो है हम लोगों ने ज़ीरो इनिशियलाइज किया, नेक्स्ट वैल्यू रैम की क्या रहेगी, B one modulus ten plus B two modulus ten plus RAM divided by two. देखो ये वाला और ये सेम है, लेकिन सिर्फ यहाँ पे क्या है, ये मॉड्यूलस हम लोग टू से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर जो रहेगा वो सम में हम लोग सेव करेंगे, और यहाँ पे टू से डिवाइड करके जो आंसर रहेगा वो किस में सेव होगा, रैम में। फिर हम लोग बी वन को क्या करेंगे, बी डिवाइडेड बाय टेन, कोई भी नंबर को हम लोग टेन से डिवाइड करते हैं तो हम लोग को जो आंसर रहता है वो क्या होता है, लास्ट डिजिट निकल जाएगा और जितने भी डिजिट है वो क्या हो जाएंगे, सेव हो जाएंगे बी वन में, और सेम ऐसे ही बी टू में। तो ये लूप हम लोगों का क्या होगा, चलते रहेगा। कब तक चलते रहेगा, जब तक कि ये कंडीशन क्या होगी, ट्रू रहेगी। उसके बाद If rem not equal to zero तो अगर ये कंडीशन ट्रू रहती है तो क्या होगा? Sum of i plus plus equal to rem और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे? डिक्रीज करेंगे आई को, ठीक है? तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा? Sum of b one plus b two और यहाँ पे हम लोग क्या प्रिंट कर देंगे? Sum of i minus minus क्या यहाँ पे कंडीशन दी है वाइल लूप में? I greater than equal to zero तो मैं इसको एग्जीक्यूट करती हूँ सी दी आउटपुट तो सबसे पहले हम लोग इसको क्या कर देते हैं? सेव कर देते हैं। यहाँ पे मैं सेव कर दूँगी। और इसका नाम क्या देंगे हम लोग? प्रैक्ट टू ए क्योंकि क्लास का नेम वही है। डॉट जावा ये हो गया सेव अपना। अब हम लोग क्या करेंगे? इसको एग्जीक्यूट करेंगे। आउटपुट देख लो आप लोग। F5 प्रेस किया मैंने। अब यहाँ पे देखो पूछ रहा है एंटर फ़र्स्ट binary number तो मैंने यहाँ पे सपोज़ लिखा one one zero one. Enter second binary number मैंने लिख दिया वन ज़ीरो ज़ीरो वन। ये देखो, ये क्या हो गया? ऐड हो गया। So now practical number two B write a Java program to convert a decimal number to binary number and vice versa. मतलब हम लोगों को क्या करना है? डेसिमल नंबर रहा तो उसको binary नंबर में कन्वर्ट करना है और binary नंबर रहा तो डेसिमल नंबर में कन्वर्ट करना है। सो लेट्स स्टार्ट तो सबसे पहले हम लोग क्या ने क्या किया इंपोर्ट कर दिया है Java dot util dot scanner को क्लास क्रिएट किया है। पब्लिक के बाद हम लोगों ने क्या किया है? नम टू और नम वन यहाँ पे डिक्लेयर किया है। तो नम टू को क्या किया है? इंटीजर डिक्लेयर किया है और नम वन क्या है हम लोगों का स्ट्रिंग नम वन क्या है हम लोगों का स्ट्रिंग अभी क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे यूज़र से एक्सेप्ट कर लेंगे binary नंबर और डेसिमल नंबर। तो जो binary नंबर है वो किसमें हम लोग सेव कर रहे हैं? नम वन में, जिसका हम लोगों ने डेटा टाइप क्या दिया? स्ट्रिंग। ये याद रखो, binary नंबर का डेटा टाइप यहाँ पे क्या दिया? स्ट्रिंग। और डेसिमल नंबर जो है उसका डेटा टाइप क्या दिया है? इंट। ओके, तो सिंपल इसका कन्वर्जन है। कैसे करेंगे हम लोग? देखो binary to decimal, binary to decimal रहेगा तो सिर्फ़ क्या लिखना है हम लोगों को? Parse int num one comma two, ठीक है, parse int num one comma two लिख दिया। और डेसिमल टू बाइनरी, मतलब हम लोग पास नंबर जो है वो डेसिमल नंबर है और हम लोग उसको क्या करना है, उसको बाइनरी में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए लिखेंगे टू binary string और जिसमें हम लोगों को जिसको कन्वर्ट करना है, जो नंबर को कन्वर्ट करना है वो वेरिएबल का नेम, ठीक है। तो इसको सेव कर दिया मैंने प्रैक टू बी के नाम से। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करती हूँ, सीधे आउटपुट।
ये देखो, पूछा एंटर binary number तो मैंने दे दिया वन ज़ीरो वन वन और पूछा एंटर decimal number हूँ फिफ्टीन ये देखो। तो बाइनरी टू डेसिमल जो है, हम लोगों का binary number क्या है वन ज़ीरो वन वन तो ये क्या है इलेवन और ये फिफ्टीन फिफ्टीन को बाइनरी में कन्वर्ट किया वन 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 तो ये था हम लोग का practical number two B. Practical number two C write a Java program to reverse a string. User से हम लोगों को क्या करना है स्ट्रिंग एक्सेप्ट करना है और उसको क्या करना है रिवर्स में प्रिंट करना है स्क्रीन पे। सो लेट्स स्टार्ट. हम लोग स्टार्ट किए तो हम लोगों ने जो पहले लिखा था वही है सब, सिर्फ क्लास का नेम मैंने यहाँ पे चेंज किया है और वही नेम से मैंने क्या किया है प्रोग्राम को सेव कर दिया है। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, देखो यहाँ पे दो वेरिएबल लिया है एस और टी। टी को क्या किया है इनिशियलाइज किया है डबल कोट्स मतलब उसमें स्पेस, जैसे हम लोग नंबर्स को जीरो से इनिशियलाइज करते हैं वह करते हैं स्ट्रिंग को ऐसे इनिशियलाइज करते हैं। और यहाँ पे दो वेरिएबल ले लिया हम लोगों ने, इंटीजर का लेंथ और आई। तो हम लोग यूजर से एक्सेप्ट करेंगे स्ट्रिंग जिसको हम लोग को सेव किसमें करना है एस में, ठीक है। स्ट्रिंग जो यूजर एंटर करेगा उसको हम लोगों ने सेव कर दिया एस में, और एस का लेंथ हम लोगों ने फाइंड आउट कर दिया यूजिंग लेंथ मेथड से और उसको सेव कर दिया लेन में। और उसके बाद यहाँ पे फॉर लूप यूज किया है, तो फॉर लूप में जो आई है, जो काउंटर वेरिएबल है, वो स्टार्ट होगा लेन माइनस वन, मतलब जो स्ट्रिंग का लेंथ है उस माइनस वन से स्टार्ट होगा और कहाँ तक के जाएगा, जीरो तक के जाएगा। और टी जो है T plus S dot char at I, मतलब हम लोग रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट कर रहे हैं ना, तो आई हम लोगों ने स्टार्ट ही किया है लाइन माइनस वन से, तो यहाँ पे देखो char at a char at method यहाँ पे यूज किया है। और उसके बाद हम लोगों ने प्रिंट कर दिया, क्या प्रिंट किया है हम लोगों ने, टी, क्योंकि टी में हम लोग क्या कर रहे हैं रिवर्स ऑर्डर में स्ट्रिंग को सेव कर रहे हैं और उसी को हम लोगों को क्या करना है स्क्रीन पे प्रिंट करना है। तो मैं इसको एग्जीक्यूट करती हूँ, सीधे आउटपुट ये देखो पूछा एंटर अ स्ट्रिंग, तो मैंने सपोज यहाँ पे डाल दिया एस वाई आई टी, ये देखो। तो।